हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? धनतेरस की आप सभी स्टूडेंट को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। घर पे अच्छे से सेलिब्रेट करिए, साथ में तो है नहीं, तो धनतेरस पे मैं एक ही चीज आपसे प्रॉमिस कर सकता हूँ कि इस बार आपसे एग्जाम से पहले जितना मेरे से हो पाएगा मैक्सिमम टाइम तक मैं आपके साथ रहने वाला हूँ। जनवरी तक एग्जाम है, उसके अंदर लास्ट ईयर के एग्जाम पेपर सॉल्यूशन हो वो जल्दी से जल्दी अपलोड करना, उससे रिलेटेड एग्जाम से स्टडी प्लान कैसे पढ़ना है, आपके ऊपर जो इतने सारे सब्जेक्ट के स्ट्रेस है उस स्ट्रेस को कैसे दूर करना और कैसे मैनेज करना, और आपको आगे किस तरीके से सारे सब्जेक्ट को पढ़ना है और साथ के साथ एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करना है, उसके ऊपर डिस-, मैं बना रहूँगा और टाइम टू टाइम तक आपको जगाता रहूँगा, ठीक है ना, टाइम टू टाइम तक आपको जगाता रहूँगा। तो चलिए आज की वीडियो जो है, मैंने सोचा काफी सारे स्टूडेंट को financial management सब्जेक्ट के साथ अदर सब्जेक्ट मैनेज करने में काफी प्रॉब्लम हो रही है। स्पेशली एक इनकम टैक्स सब्जेक्ट है सेमेस्टर 5 में, जिनमें बच्चों के ई आर आई है, उसको बहुत दिक्कत हो रही है। तो चलिए आइए, 30 दिन बचे हैं, 14 तारीख से एग्जाम है, आज आपका 9 तारीख हो चुका, 8 या 9 ता-, 9 ता-, अ, 10 तारीख हो चुका है, तो एग्जैक्ट 30 डेज बचे हैं। 30 डेज में किस तरीके से करेंगे, लास्ट तक वीडियो, एक एक चीज, कौन सा चैप्टर पहले करना चाहिए, वो सारी चीजें, ठीक है। स्टार्टिंग से जो बच्चे मेरे पुराने स्टडी प्लान के हिसाब से चल रहे होंगे, मैं उन, उनको बोलना चाहूँगा कि आप सिर्फ उसी को फॉलो करते रहिए, आपको इसमें कुछ भी नहीं करना, आपका स्ट्रेटेजी बिल्कुल ठीक है। ये उन बच्चों के लिए है जिन्होंने अभी तक कोई भी स्टडी, स्ट्रेटेजी प्लान फॉलो नहीं किया था, अब पढ़ने बैठे हैं या फिर अब इस चैनल पे आए हैं, अब पता चला है उन्हें बातें। तो सबसे पहले आपको financial management की मैं बात करूँ, मैं financial management, इनकम टैक्स और भी अदर सब्जेक्ट्स के बारे में बात करूँगा। सर कौन से चैप्टर करना चाहिए? सबसे पहले मैं चैप्टर का नाम लिख रहा हूँ, यूनिट वगैरह पे मत पढ़िए, मैं यूनिट वगैरह बता दूँगा। चैप्टर नंबर 1 करिए सबसे पहले लीवरेज। यूट्यूब पे पूरी प्लेलिस्ट पड़ी है, जाइए और देखिए आप लीवरेज, ठीक है। नंबर 2, इसके बाद आपने करना है EBIT, EBIT and EPS। और बहुत सारे ऐसे बच्चे भी देख रहे होंगे जो हमसे पेड कोर्स में पढ़ रहे हैं, तो उनको स्टडी प्लान ऑलरेडी गिवन है, उसी को फॉलो करिए। जो बच्चे अभी ज्वाइन हो रहे हैं हमारे साथ, वो इसको फॉलो करेंगे बिल्कुल। नंबर 3 पे आप करिए सर, नंबर 3 पे करिए आप क्या, कॉस्ट ऑफ कैपिटल।
एंड नंबर फोर पे करिए दैट इज आपका वैल्यू ऑफ फर्म। और वैल्यू ऑफ फर्म का मतलब हो गया हमारा सर यूनिट नंबर, ये हो गया हमारा थ्री। तो सबसे पहले आपको यूनिट नंबर थ्री है ये पूरा, ये कंप्लीट करना है। सर कितना समय लगना चाहिए इसको करने में? थर्टी डेज है और मैंने तीस घंटे का पूरा सिलेबस बनाया हुआ है। तीस घंटे में पूरे। अब कई बार बच्चों का मानना होता है, आ, मैं थोड़ा सा इंटरप्ट कर रहा हूँ, मेरे पास बुक नहीं है, दो मिनट आप देखिएगा, मैं बुक दिखाता हूँ आपको। कहाँ गया भाई बुक? हम्म, एक बुक, और फिलहाल ये किसी और सब्जेक्ट का टेन ईयर है, एक टेन ईयर। अगर आपको पूरे नंबर चाहिए ना, आपको ये पूरा पढ़ना पड़ेगा, ये पूरी बुक और ये टेन ईयर, ये आप देख लीजिए नंबर चाहिए। सर आप कैसे मजाक कर रहे हो, इतनी मोटी बुक, इतने सारे, एक पूरा टेन ईयर, तो तीस दिन में कैसे पॉसिबल है? कोई ऐसा मिरेकल तो है नहीं, जादू तो है नहीं जो कर दोगे। बिल्कुल हो जाएगा, और वो भी सिर्फ एक से डेढ़ घंटा डेली पढ़ के। आप सबसे बड़ी पता है क्या गलती करते हैं? सर बुक एग्जाम के बच्चे हैं कैसे करेंगे, सर बुक कैसे कर पाएँगे? पहली सबसे मेजर गलती, पढ़ने का थोड़ा सा टैक्टिस हटाइए। क्या आप बुक के अंदर, मैं बता देता हूँ, आप एक साल पहले पढ़े होते हैं, मुझे बताइएगा, क्या आप बुक के अंदर ये सारी थ्योरी पूरा याद करते क्या? आपने अगर स्टार्टिंग से ही पढ़ना चालू करा तो ये सब पढ़ते क्या? नहीं पढ़ते ना। आप एक चैप्टर के अंदर देखेंगे तो ऑन एन एवरेज मैं मान के चलता हूं, देखो जैसे कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, या फिर मैं लीवरेज मान लूं, जैसे आपके सामने अब दिख नहीं रहा होगा, लीवरेज चैप्टर है, आप देखिएगा तो मैं यहाँ पे देख पा रहा हूं सर तेरह इलस्ट्रेशन है। तो हर एक चैप्टर में max to max, maximum to maximum दस से पंद्रह के बीच में क्वेश्चंस हैं। एक आध चैप्टर एक्सेप्शनल छोड़ दीजिए, बाकी किसी में तो पांच है, किसी में दस है, इस तरीके से है। तो मैं एवरेज पंद्रह क्वेश्चंस मान लेता हूं, तीस दिन पढ़े ऐसे समझिए आप, पंद्रह क्वेश्चन मान लेते हैं, पंद्रह क्वेश्चन मान लेते हैं। तो ये चैप्टर अगर है, कितने हो गए? चार चैप्टर, तो इसमें कितने क्वेश्चन हो गए सर? साठ क्वेश्चंस करने हैं। आप ये मत देखिए आपको चार चैप्टर करने हैं, आप ये देखिए आपको सिक्सटी क्वेश्चंस करने हैं। और मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि जो आपके कॉन्सेप्ट हो वो एक घंटे में खत्म हो जाए, एक घंटा कॉन्सेप्ट, बाकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, ठीक है। इसके अलावा टोटल थर्टीन चैप्टर है। इसके बाद आपने क्या पढ़ना चाहिए, साथ के साथ देखते जाइएगा। इसके बाद आपको पढ़ना है डिविडेंड।
डिविडेंड पॉलिसी। सर इसको आप कर लेते हैं ना मात्र 60 क्वेश्चन, और सा-, एक क्वेश्चन को ऑन एन एवरेज करने में आपको लगेंगे 10 मिनट, 15 मिनट मान लो, तो 15 इंटू अगर मैं 60 करूँ तो कितने होते हैं सर, 15 इंटू में 60, तो 900 मिनट और डिवाइड 60 कर दें तो सर 15, अगर मैं 60 मिनट्स, मैंने गलत बोल दिया, ये 60 क्वेश्चन सर, एक क्वेश्चन को करने में 15, बिल्कुल ठीक, तो 15 घंटे लगने हैं इसमें। इसमें कितने घंटे लगने हैं साहब, 15 घंटे आपके लगने हैं टोटल, 15 घंटे अप्रॉक्स। और वो मैं बहुत ज्यादा कह रहा हूं, अगेन बहुत ज्यादा कह रहा हूं, कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे हैं जो कि ऑटोमेटिकली मैं मैक्स टू मैक्स लेके चल रहा हूं। सर डिविडेंड पॉलिसी, इसके अंदर भी आप मान लीजिए 15 क्वेश्चन, टोटल कितने क्वेश्चन करने पड़े, 60 और 15, और 4 चैप्टर हैं, 60 और 15 कितने हो गए सर, 75 क्वेश्चन, 30 दिन है, 75 क्वेश्चन। इसके बाद आ जाइए, खत्म। ये यूनिट नंबर सर 4 है, यूनिट नंबर 2 कैपिटल, इसके बाद आपने करना है कैपिटल बजटिंग, नहीं सॉरी कैपिटल बजटिंग मत करिएगा, इसके बाद यूनिट नंबर 5 उठाइएगा आप, दैट इज इसमें से करना है आपने वर्किंग कैपिटल, जो बहुत सिंपल है। इसमें से करिएगा आप रिसीवेबल मैनेजमेंट, या सिर्फ वर्किंग कैपिटल करें, बाकी यूनिट को छोड़ दें। इसमें से, इसमें से, अ, वर्किंग कैपिटल करने के बाद आप क्या-क्या छोड़ देंगे सर, इसमें से आप, अ, छोड़ना है आपने एक तो कैश मैनेजमेंट, रिसीवेबल मैनेजमेंट और इनफैक्ट इन्वेंट्री भी छोड़िए, सिर्फ वर्किंग कैपिटल ऑपरेटिंग साइकिल करिए, ठीक है। 15 क्वेश्चन यहाँ पे हैं। आगे आइए सर, यूनिट नंबर 2 बचता है हमारे पास, 2 दैट इज कैपिटल बजटिंग। आप लाइव क्लास वाले बच्चे, अभी तो डला नहीं है यूट्यूब पे, लेकिन इस हिसाब से कराया ना इस बार कैपिटल बजटिंग, बच्चे कह रहे हैं सर मजा आ गया इस बार कैपिटल बजटिंग में, जिससे सबसे ज्यादा डरते हैं बच्चे ये, ये यूनिट नंबर 2। तो देखिए सर 25 नंबर की ये यूनिट है आपकी, सर 15 नंबर का ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, सर 15 नंबर का यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा, सर 15 नंबर का यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा, और जो सेमेस्टर 3 के हैं यही 19-19 नंबर कर लीजिए आप इसको। तो आप देख रहे हैं 15 क्वेश्चन इसमें मान लीजिए, इसमें हालांकि ज्यादा है थोड़े, 15 मान लीजिए, तो टोटल क्वेश्चन कितने बचते हैं, तो यहाँ पे 60 हो गए और 1 2 और 3 45, 60 और 45 कितने हो गए, 105 क्वेश्चन। 5 क्वेश्चन और एक्स्ट्रा मान लीजिए, कितने क्वेश्चन हो गए, 110 क्वेश्चन। 30 दिनों में आप 100 क्वेश्चन एवरेजली नहीं कर पाएंगे क्या? 30 दिनों में 100 क्वेश्चन, अगर 2 घंटे आप बैठते हैं पढ़ने को मान लो, तो 2 घंटे में तो आप, ऐसा भी हो सकता है कि आप 2 घंटे में एक ही क्वेश्चन कर पाओ, ऐसा भी हो सकता है कि 20 क्वेश्चन निपटा दो। तो मात्र मैं गारंटीड कह सकता हूं 100 से 110 क्वेश्चंस आप करेंगे, बुक खत्म है सर, ये बुक खत्म है।
अपने आप को ट्वेल्थ में याद करो, एक चैप्टर में आप सौ सौ क्वेश्चन करते थे, एक चैप्टर में सौ प्लस क्वेश्चंस कर जाते थे। और मैं वो क्वेश्चन नहीं बोल रहा जो कि पांच पांच मिनट में हो रहा है। एडमिशन ऑफ पार्टनर में याद करिए आपने कितने कितने क्वेश्चंस किए हैं सर, पूरे इलस्ट्रेशन टीएस ग्रेवाल खत्म कर देते थे आप, उसके अलावा भी आप सैंपल पेपर पे लग जाते थे। वो स्पिरिट चाहिए अब। वो अगर आपके अंदर स्पिरिट आ गया, वो अगर आपके अंदर पैशनेट आ गया कि भाई अब तो करना है, दस दिन में निपटा दोगे आप। इसके अंदर टेन ईयर के अंदर जो भी क्वेश्चंस है, इसमें आप मैक्स टू मैक्स मान लीजिए पचास क्वेश्चन, वो तो आपने प्रैक्टिस करना है, सॉल्यूशन देख के भी आपको समझ में आएगा। बुक कर लिया टेन ईयर तो होना ही होना है। आपको मैंने जैसे बताया भी था कि सर जो हम क्या कर रहे हैं, अगर मैं क्वेश्चंस की बात करूं, देखिए मैंने क्वेश्चंस पूरा, ये मैं ऐसे नहीं बोल रहा, हवा की बातें नहीं है ये, ये पूरा प्रैक्टिकल है। देखिए कितने क्वेश्चन है, आठ क्वेश्चन। पहले चैप्टर में कितने क्वेश्चन है हमारे, आठ लीवरेज में, जबकि मैंने पंद्रह एवरेज ले रखा है तो यहाँ आठ ही है। ये देखिए कितने क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पांच, बस पांच क्वेश्चन में चैप्टर खत्म। और एक एक क्वेश्चन कराए गए हैं, ऐसा नहीं कि ये क्वेश्चन छोड़ दिया वो क्वेश्चन छोड़ दिया। समय भी देख लीजिए आप सर, पहले क्वेश्चन को मैंने वीडियो के फॉर्मेट में कराया तो मुझे सत्रह मिनट लगे हैं वीडियो में समझा समझा के कराने में, आप तो फटाफट से निपटा दोगे। दूसरे क्वेश्चन में छब्बीस मिनट, तीसरे क्वेश्चन में पंद्रह, चौदह, इस तरीके से टोटल अगर देखा जाए तो चार घंटे में साहब एक चैप्टर पूरा खत्म कर दिया। और चार घंटे में देखो कितने क्वेश्चन हमने कर लिए, टोटल एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह सोलह क्वेश्चन कर दिए हमने। और मैं तो समझा भी रहा हूं, डाउट भी पूछ रहा हूं, बोर्ड पे भी कर रहा हूं, तो टाइम लग रहा है। आपका तो सीधा फोकस्ड होगा, आप फटाफट फटाफट निपटा देंगे। सभी चैप्टर्स के मैंने बनाए, ईबीआईटी के देख लीजिए आप कितने क्वेश्चन हैं सर, वैल्यू ऑफ फर्म के देख लीजिए, ये सारे क्वेश्चन है, कितना टाइम लगना है, तीन घंटे में वैल्यू ऑफ फर्म खत्म। तो इस तरीके से मैंने सभी चैप्टर के ऊपर स्टार। अब ऐसा नहीं है कि अगर इसमें सौ क्वेश्चन है सौ के सौ करें, जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं वो तो करने ही करने हैं, और जो एग्जाम में एक्सपेक्टेड है वो भी आपने करने हैं। तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चंस आपने करना है। मैं पढ़ने का तरीका बता रहा हूं आपको। आप जो थोड़ी बहुत काम चोरी कर देते हो ना बीच में कि सर नहीं हो पाएगा, बुक लेके क्या फायदा, बुक लीजिए आप, जाए लेके आइए एक बार। इस बार आपने आपको आजमा तो सकते ही हो कि बुक लाके देख ही लेते हैं यार, होगा क्या ज्यादा से ज्यादा, पैसे जाएंगे ना, कोई बात नहीं, एक बार देख लो अपने आप को। और फिर आप अपने आप को याद रखना कि आप पैसे खर्च करके भी नहीं पढ़ सकते हो तो फिर कुछ नहीं कर सकते भाई। फिर मत बोलना कि भाई मेरे जीवन में ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा, ये सारे बहाने खत्म कर देना। फिर आपके पास ऑप्शन है। तो ये financial management का पूरा आपको पढ़ने का तरीका बता दिया, एक दो तीन चार पांच। इसके साथ साथ सर बच्चों के साथ सबसे मेजर इशू क्या है कि जो सेमेस्टर पांच वाले बच्चे हैं एफएम के साथ ना उनका इनकम टैक्स लग गया है। सर इनकम टैक्स लग गया है मतलब इनकम टैक्स में बैक आई हुई है। जो ऐसा मान के चलो एक गले की हड्डी बन गई है कि पांचवें सेमेस्टर में अगर ये क्लियर नहीं हुआ, एक साल खराब है पांचवें सेमेस्टर वाले बच्चों का। तो सर एफएम को तो मैंने आपके लिए तीस घंटे के अंदर, थर्टी आवर के अंदर पूरा खत्म कराने का ठाना हुआ है और सारी चीजें मैं कराऊंगा, ऐसा नहीं है कि कुछ छुड़वा दूंगा। इनकम टैक्स के अंदर सर कोई मेजर अमेंडमेंट नहीं है, अभी मैं अमेंडमेंट के नोट्स बना रहा हूं, होपफुली एक से दो दिन में मैं अपडेट भी करता हूं। छोटे-छोटे से अमेंडमेंट है जो कि आपके सिलेबस से भी रिलेटेड नहीं है, तो मैं वो सारी चीजें डिस्कस करना चाहता हूं। पढ़ने का क्या तरीका होना चाहिए सर? इनकम टैक्स के अंदर आपको कैसे क्या पढ़ना चाहिए? सबसे पहले आप उठा लीजिए रेजिडेंशियल स्टेटस, नंबर दो पे उठा लीजिए आप हाउस प्रॉपर्टी, मैं लिखता जा रहा हूं, शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा, बोल रहा हूं, आप लिख लीजिएगा। नंबर थ्री पे आप उठा लीजिए कैपिटल गेन, नंबर चार पे आप उठा लीजिए डिडक्शन, डिडक्शन, ठीक है ना। नंबर पांच पे उठाइए आप सैलरी, नंबर छह पे आप उठाइए सर सैलरी के बाद कौन सा है, अदर सोर्स। नंबर सात पे आप उठाइए सेट ऑफ हो गया या फिर आपका क्लबिंग हो गया, तो ये फॉर्मेट लीजिए। सबसे लास्ट में उठाइएगा सर पीजीबीपी। पूरी की पूरी वीडियो यूट्यूब पे डल रही है, ठीक है, वैसे ही पढ़ना है आपने। इसके अंदर मेन होता है प्रोविजन, और मैंने चार्ट भी दिया हुआ है, जिसके पास बुक है, इसमें इनकम टैक्स में बुक नहीं आई इस बार, आई भी है तो वीके सिंघानिया की आई है, और उसके अंदर फिर आपको बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा, तो इसकी बुक के लिए मैं मना कर रहा हूं। इसका आप टेन ईयर ले लीजिए, और टेन ईयर आपको पुराने वाला मिलेगा, लास्ट ईयर वाला। लेकिन मैं आपको, मैं आपसे ये कर सकता हूं कि लास्ट ईयर वाले जो पेपर आया था वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा वीडियो का सॉल्यूशन, ताकि आपको पता चल जाए आपने गलतियां क्या करी हुई थी। तो ये है आपका टोटल। सर मैनेज कैसे करें, मुद्दा तो ये है सर, आप एक से डेढ़ घंटा इसको निकालिए, आप वीक में लगभग लगभग दो तीन दिन, तीन दिन इसको दीजिए और छह दिन इसको दीजिए, ऐसे मैनेज करना है, ठीक है। छह दिन इसको देना ही। अगर कोई आप जॉब वगैरह कर रहे हो ना अभी फिलहाल, तो मैं आप सबको एक ही सजेस्ट दूंगा कि थोड़े एक महीने की छुट्टी के लिए अगर पॉसिबिलिटी बनती है, क्योंकि आपके घर की परिस्थिति मुझे नहीं पता कि क्या है और कितने इंपॉर्टेंस है आपका जॉब करना, तो अगर आपको लगता है कि एक महीने की छुट्टी ले सकते हैं तो प्लीज आप छुट्टी ले लीजिए और फिर सिर्फ स्टडी के ऊपर फोकस करिए अभी जो bcom के। बहुत बच्चों का कहना है सर सीए का एग्जाम क्लास कर रहा है, तो वो उनका अपना ओपिनियन है कि सर पहले कौन सा पेपर को क्विट करना है और किस पेपर को देना है। साथ के साथ सर बिजनेस स्टैट्स सेमेस्टर थ्री वाले बच्चे जो है ना, बिजनेस स्टैट्स बिजनेस मैथ्स पढ़ ही नहीं रहे। देखना आप यकीन करना, जो बच्चे सेमेस्टर पांच में है ना, कमेंट में लिखना, क्योंकि आपके कमेंट से दूसरे बच्चों की मदद होगी। कमेंट में जरूर लिखना कि भाई इनकम टैक्स में ये आर आई थी और एफएम और इनकम टैक्स को दोनों को लेके चलने में क्या मुसीबत है, ये आप बताना, अपना जो पेन है ना वो मैं तो समझ रहा हूं, और आप मुझसे तो बेहतर आपको पता है कि भाई आप तो झेल ही रहे हो उस दुख को। लेकिन जो नए बच्चे हैं ना सेमेस्टर थ्री वाले, वो बिजनेस स्टैट्स और मैथ्स और बाकी सब्जेक्ट्स को ऐसे हवा में सोच रहे हैं। भाई साहब सेमेस्टर पांच में सेमेस्टर थ्री वाले को मैं बता दूं, दो सब्जेक्ट ऐसे हैं, इनकम टैक्स और मैनेजमेंट अकाउंट, जो कि आपको हिलने तक के मौका नहीं देगा। काम तो छोड़ दो कि एक्स्ट्रा कोर्स कर लेंगे, ये दो सब्जेक्ट हालात खराब कर देंगे आपके। और अगर आपने तीन में किसी में बैक लेके चले गए, हालत बहुत बुरी हो जाएगी, फिर आपको बहुत दिक्कत हो सकती है, एक साल भी खराब हो सकता है आपका, ठीक है ना। तो ये था इनकम टैक्स अमेंडमेंट। मैं गारंटी दे रहा हूं छोटी मोटी अमेंडमेंट आप पढ़ने लगिए, अगर पहले पढ़ रखा है पढ़ते रहिए, कोई ऐसा मेजर अमेंडमेंट है नहीं। एफएम को आप साथ के साथ लेके चलिए। यूट्यूब पे मैं प्रॉपर वीडियो डाल रहा हूं। कुछ बच्चे कह रहे थे सर धनतेरस के ऊपर कोई अगर आपका कोई कोर्स डिस्काउंट है, तो मैंने कहा भाई मेरा एक ही ऑब्जेक्टिव था कि मैं अपने कोर्स का प्राइस बेस्ट से बेस्ट और लो से लो करके लेके आऊं, जितना मैं कर, कर आया हूं अभी तक। एक हमने बैच लॉन्च किया था सर, कौन सा, एग्जाम ओरिएंटेड बैच। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और फोन नंबर, WhatsApp नंबर भी मिल जाएगा, आप कांटेक्ट कर लीजिएगा। कोई भी कोर्स ले लीजिए, टू नाइनटी नाइन का भी अवेलेबल है टिल दिवाली। कोई भी एनी कोर्स लीजिए आप दिवाली के धनतेरस पे दो सौ निन्यानवे। और इसमें मैं श्योरिटी देता हूं कि जिस भी कोर्स को आप ले रहे हैं, आपको कंटेंट है ना, जो एजुकेशन का कंटेंट है वो उस लेवल का मिलने वाला है। इससे पहले मैंने उतनी तैयारी नहीं करी थी डिलीवर्ड करने का जितना मैं इस बार करने वाला हूं इसके अंदर तैयारी, ठीक है ना। दूसरी बात, यूट्यूब वाले बच्चे ऐसे ना सोचे, यूट्यूब पे भी वीडियो आ रही है, आप उसके साथ करिए। अगर जो बच्चा नहीं जुड़ना चाहता है पेड वाले में, यूट्यूब पे डाला हुआ है, कोई फर्क नहीं है साहब एप्लीकेशन और यूट्यूब में, मात्र दो या तीन चीजों का फर्क है, मैं बता देता हूं। कहीं यूट्यूब वाले सोचे sir, number one live class, live class अगर आपको लगता है लाइव क्लास लेना है सर से तो लीजिए। अभी कैपिटल बस्टिंग का मंडे से न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं मैं, टेक्निक्स समझ में आ जाएगा। नंबर दूसरा सर डाउट, सर नंबर तीसरा पर्सनल आपका मेंटोर्समेंट मिल जाता है कि सर कैसे पेपर, स्ट्रेस होता है बच्चों का, सर कभी नहीं पढ़ा, कोर्स भी ले लिया था, तो वो चीजें आपके एक रिडक्शन मिल जाती है। और आपको क्वेश्चंस के सिस्टमेटिक तरीके से मिल जाना, कोई एड, एड नहीं, कुछ नहीं, यानी आपका फोकस रहेगा अगर एक चीज पे देख रहे हो तो। यूट्यूब में ज्यादातर जो मुझे प्रॉब्लम होती है, क्योंकि कई बार ऐसा नहीं है, देखो हर कोई पढ़ता है, मैं भी पढ़ता हूँ, कुछ भी मुझे भी टॉपिक दिक्कत आती है तो कई बार मैं भी बुक देखता हूँ, इधर देखता हूँ, किसी टीचर्स को मैं भी देख रहा हूँ कि क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। तो मेरे साथ प्रॉब्लम क्या आती है देखो, जैसे कि मैं इनकम टैक्स की वेबसाइट पे चेक कर रहा था, कभी-कभी कुछ भी चीजें चेक करो तो सबसे पहले खोलते ही शॉर्ट्स आ गया। अब मान लेते हैं कि मैं as a student financial management पे जाऊँ, financial management आ गया मैं, तो सबसे पहले देखिए financial management पे ट्वेल्थ की वीडियो आ गई, इसके बाद मेरी वीडियो आ गई, आप देखेंगे तो सारी वीडियो आती रहेगी। मैं मान लेता हूं कि अपनी क्लासेस को देख रहा हूं, देखने के बाद नीचे कई बार शॉर्ट्स आ गया, अरे ये बच्चा क्या कर रहा है, एक बार इसको देख लेते हैं, ये क्या कर रहा है, कॉपीराइट्स लग सकता है, मैं इसलिए ज्यादा नहीं प्ले कर रहा। तो ये चक्कर होता है, बस एप्लीकेशन पे कंसंट्रेशन। और भाई साहब वक्त की कीमत अगर मैं बताऊं तो वक्त का, आपके टाइम का वैल्यू अनमोल है, जिसकी कोई वैल्यू नहीं लगा सकता। समझे बात आप? तो उस चीज को ध्यान रखिएगा, टाइम बचाइए, इधर उधर मत इन्वेस्ट करिए। एक दिन दिवाली है, सेलिब्रेट भी करिए, लेकिन अगले दिन से उसी ताबड़तोड़ मेहनत करिए जिससे आपके एग्जाम अच्छे हों। तो मुझे बस ये बताना था कि कौन से चैप्टर पहले करने हैं। तीस दिनों के अंदर आप इजीली सिलेबस खत्म कर सकते हो। और ऑल्दो आपके डेट शीट आ गए हैं और डेट शीट के अकॉर्डिंग चौदह तारीख से पहला पेपर है सेमेस्टर थ्री के अंदर एफएम का। मैंने ये लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मैं पीडीएफ का डलवा दूंगा डेट शीट का, जिस बच्चे को देखना है देख सकते हैं। इकतीस दिसंबर को बीएम का है, ये है एसओएल का, एसओएल का थोड़ा सा लेट एग्जाम है। और बाकी अगर देखा जाए तो ये सेमेस्टर थ्री रेगुलर वालों का है, उन्नीस दिसंबर से स्टार्ट है, एफएम इक्कीस दिसंबर को है, और ये आपका प्रोग्राम वाले बच्चों का है जिसके अंदर तेरह दिसंबर से ही एग्जाम स्टार्ट हो गए हैं सेमेस्टर थ्री के अंदर। तो ये पूरी की पूरी डेट शीट भी आपके पास अवेलेबल है। होपफुली आपको समझ आया होगा। काफी बच्चे कह रहे थे सर प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, मैंने लास्ट वीडियो में कहा था आपसे कि उस वीडियो पे अगर थाउजेंड लाइक्स आते हैं तो डेफिनेटली मैं प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग पे भी वीडियो बनाना चालू कर दूंगा, स्पेशली यूट्यूब के लिए। तीन सौ लाइक्स आ चुके हैं, देखते हैं कितने आ गए, मुझे तो याद नहीं है, बाकी मैं मॉनिटर करता हूं, ऐसी बात नहीं कि नहीं मॉनिटर करता। देखते हैं सर कहाँ गया वीडियो, कहाँ गया, ये रहा। कितने वॉच देखिए कितने लाइक है, लाइक कहाँ देखेंगे, फोर थर्टी सिक्स आ चुके हैं। अप्रॉक्स फिफ्टी परसेंट आपने कर दिया है और फिफ्टी परसेंट और रह गया है। वीडियो आपके सामने है, आप जाएंगे और मिल जाएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, लाइक करिए, हजार लाइक होते ही मैं प्रॉमिस करता हूं आपके लिए मैं एक्स्ट्रा मेहनत करना चालू कर दूंगा। अगर आप मुझे एक्स्ट्रा एफर्ट दिखाएंगे तो आपके लिए मैं एक्स्ट्रा उस पर वीडियो पे स्पेशली यूट्यूब के लिए बनाना चालू करूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।